दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं GB WhatsApp के फीचर के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि GB WhatsApp में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का। आपको हम उस ऑप्शन के डिटेल्स के बारे में आपको हम बताने वाले हैं कि उसमें क्या-क्या फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो बने रहेगा वीडियो के साथ में, कहीं पर आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को आपको पूरा देखना है। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये जो आपका GB WhatsApp है इसका लेटेस्ट वर्जन है, ये आपका 19 है। तो आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया है तो अपडेट जरूर कर लीजिएगा। और आज हम आपके इसके फीचर्स के बारे में बताने वाले हैं, तो आपको अब इस वीडियो को पूरा देखना है, कहीं पर आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है। उससे पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा न देर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज आपको हम बताते हैं एक ऐसा तरीका जिसमें आपको प्राइवेसी से रिलेटेड सारे फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो वीडियो को कहीं पर आपको स्किप नहीं करना है। सबसे पहले मैं अपने यहाँ पर GB WhatsApp को ओपन कर लेता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा यहाँ पर GB WhatsApp है ये ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर राइट साइड में थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना होगा और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ फीचर्स दिखाई देंगे, कुछ सेटिंग्स दिखाई देंगे। इनमें से आपको यहाँ पर जीबी सेटिंग पर क्लिक कर लेना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है जो होता है आपका यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का। आज हम आपको इस फीचर्स के बारे में आपको डिटेल से बताएंगे। ये टू डेट जितने भी इसमें आपको फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, ये टू जेड सारे के सारे फीचर्स के बारे में मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पर वर्जन है ये उन्नीस दशमलव जीरो तीन, ये हमारा लेटेस्ट वर्जन है। आप भी इस इसे अपडेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्लिक करता हूँ प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पर। जैसे मैं यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पर क्लिक करता हूँ फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देता है वो होता है आपका फ्रीज लास्ट सीन। अब फ्रेंड्स, फ्रीज लास्ट सीन होता क्या है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि मान लीजिए आप किसी अपने फ्रेंड से बात करते हैं, किसी से चैटिंग करते हैं, तो आपने देखा होगा कि आपका जो कॉन्टैक्ट होता है, आप जब भी ऑनलाइन आते हैं तो उसको पता चल जाता है कि आप इस समय ऑनलाइन आ चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका ऑनलाइन आने के बाद वो ना पता चले, उसको ना पता चले कि आप ऑनलाइन आए हुए हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर फ्रीज, फ्रीज लास्ट सीन को ऑफ कर देना होगा। कि कुछ इस प्रकार से इसको इनेबल कर देना होगा। जैसे भी आप इसको इनेबल कर देंगे, आप कभी भी आप, आप ऑनलाइन आएंगे तो आपका ये होगा कि उस बंदे को पता नहीं चलेगा कि आप इस समय ऑनलाइन हैं या फिर नहीं हैं। आपका जो ओल्ड वाला लास्ट सीन होगा वो शो करेगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली सेटिंग्स के बारे में हम आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है एंटी व्यू वंस। ये क्या होता है, सबसे पहले मैं इसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग होते हैं, जब भी आपको कोई पिक भेजते हैं तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर ये होता है, मैं आपको यहाँ पर करके भी दिखा देता हूँ। एंटी व्यू बीस इसके बारे में यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर किसी से फ्रेंड्स से अपने चैटिंग करते हैं तो वो बंदा जो होता है आपको कोई पिक भेजता है। मान लीजिए कि कोई आपको पिक भेजता है कुछ इस प्रकार से। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर मैं ये वाला पिक लेता हूँ और लेने के बाद अब यहाँ पर आपको यहाँ पर एक वन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, वन पर ही सिलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर मान लीजिए वो सेंड कर देता है। अब ये होगा फ्रेंड्स कि जैसे आप इसको सीन करते हैं तो वो होता है कि डिलीट हो जाता है। तो इस प्रकार से अगर आप चाहते हैं कि आप ये डिलीट ना हो, कोई आपका बंदा है, कोई दोस्त है, आपका फ्रेंड है, मित्र है, कोई भी है, आपको वो फ़ोटो इस प्रकार से भेजता है और डिलीट ना हो देखने के बाद भी, तो आप इसको कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना होगा, जीबी सेटिंग में जाना होगा, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाना होगा और एंटी व्यू वंस का जो यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है, आपको इसको क्या करना होगा, इस प्रकार से इनेबल करके रखना होगा। अब जब भी आपका कोई मित्र आपको फ़ोटो भेजेगा इस प्रकार से, तब भी वो डिलीट नहीं होगा आपके सीन करने के बाद भी। चलिए फ्रेंड्स, अगली हम फीचर्स के बारे में आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है डिसेबल फॉरवर्डेड। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है डिसेबल फॉरवर्डेड। अब इसके मतलब क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि आपका जो भी कोई दोस्त होता है वो आपको कोई पिक भेजता है या फिर कोई वीडियो भेजता है, तो आप यहाँ पर देखते होंगे कि आप जब किसी को सेंड करते हैं तो वहाँ पर लिख जाता है रीसेंड। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं रीसेंड वहाँ पर लिख जाएगा, तो इससे वो बंदे को पता चल जाता है कि आपको कोई बंदा पिक भेजा है या फिर वीडियो भेजा है और आपने उसको रीसेंड कर दिया है, तो वहाँ पर इस प्रकार से उसको पता चल जाता है। अब आप चाहते हैं कि आपको आपको कोई बंदा पिक या वीडियो भेजता है और आप उसको किसी दूसरे को आप भेज देते हैं तो उसको पता ना चले, तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, इसको सबसे पहले क्या करना होगा, इसको डिसेबल करके रखना होगा। आप किसी को आप कोई वीडियो आपको बंदा भेजता है और आप उस वीडियो को या फिर फ़ोटो को किसी और को भेज देते हैं तो वहाँ पर रीसेंड नहीं दिखाई देगा, फॉरवर्डेड नहीं दिखाई देगा। चलिए फ्रेंड्स, अगले सेटिंग्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है हु कैन कॉल मी, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, जैसे एवरीवन, माय कॉन्टैक्ट और आपको यहाँ पर नोबडी। एवरीवन आप यहाँ पर करके रखते हैं तो मान लीजिए कि आपके जितने भी दोस्त होते हैं, आपने जिनका नंबर सेव करके रखा हुआ है या फिर आपने किसी का नंबर जो भी सेव करके नहीं रखा हुआ है, आपको सभी लोग कॉल कर पाएंगे, चाहे वो फिर वॉइस कॉल हो या फिर वीडियो कॉल हो। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ आप जिन लोगों का नंबर आप सेव करके रखे हुए हैं सिर्फ वही लोग आपको कॉल कर पाएँ, तो इसके लिए आपको यहाँ पर माई कॉन्टैक्ट पर कर देना होगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद में अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि आपको कोई भी वीडियो कॉल ना कर पाए या फिर कोई भी वॉइस कॉल ना कर पाए व्हाट्सएप पर, तो यहाँ पर आपको नोबडी कर देना होगा। चलिए फ्रेंड्स, हम आपको अगली सेटिंग्स बता देते हैं। आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है कस्टम प्राइवेसी। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कस्टम प्राइवेसी पे, तो आप यहाँ पर देखते हैं कि कुछ इस प्रकार से ये क्लियर दिखाई देता है। तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, इसलिए हम यहाँ पर नीचे जाते हैं। नीचे जाने के बाद अगला जो यहाँ पर सेटिंग मिल जाता है, ये आपका मिलता है स्टेटस से रिलेटेड। अब ये क्या होता है, हाइड व्यू स्टेटस, ये क्या होता है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, एक प्यारा सा comment भी जरूर कर दीजिएगा।
तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है हाइड व्यू स्टेटस। ये क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स कि आपका कोई दोस्त है, मित्र है, वो कोई स्टेटस लगाता है, तो आपने देखा होगा कि जब भी आप उसके स्टेटस को सीन करते हैं तो उसको पता चल जाता है कि आपने उसके स्टेटस को सीन कर लिया है। अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि आप उसके स्टेटस को सीन कर लें, देख लें, उसके बाद में भी उसको ना पता चले, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसको यहाँ पर ये देख सकते हैं कि कुछ कुछ इस प्रकार से ये इनेबल होगा, तो इसको यहाँ पर ऐसे इनेबल रखना है, इसको ऑफ यहाँ पर इसको नहीं करना है, तो इसको इनेबल करके आपको यहाँ पर रखना होगा। और जैसे ही इनेबल रहेगा आप किसी के स्टेटस को सीन करेंगे तो उसको पता नहीं चलेगा उस बंदे को कि आपने उसके स्टेटस को सीन कर लिया है। चलिए अगली सेटिंग हम स्टेटस से रिलेटेड है ये भी आपको यहाँ पर बता देते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है एंटी डिलीट स्टेटस। अब ये क्या होता है फ्रेंड्स, थोड़ा सा मैं इसको भी आपको डिटेल में बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स कि आपका कोई दोस्त है, मित्र है, वो क्या करता है, स्टेटस कोई लगाता है और स्टेटस लगाने के तुरंत ही बाद वो डिलीट भी कर देता है। अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जब स्टेटस लगाते हैं और स्टेटस लगाने के बाद डिलीट कर देते हैं तो पता नहीं चलता है कि वो उन्होंने क्या स्टेटस लगाया था। लेकिन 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 फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर जानते हैं कि अगर आप यहाँ पर एंटी डिलीट स्टेटस आप यहाँ पर इस प्रकार से इनेबल करके रखते हैं और आपका कोई मित्र है, दोस्त है, वो स्टेटस लगाता है और लगाने के बाद डिलीट भी कर देता है तो उसका स्टेटस आपको शो करेगा जब तक आप देख नहीं लेंगे तो। तो काफ़ी अच्छा ये फीचर्स है, आप इसको कर सकते हैं। चलिए हम अगला यहाँ पर आपको बता देते हैं जो फीचर दिया गया है यहाँ पर चैट से रिलेटेड, जैसे anti delete message. Anti delete message क्या होता है फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि आपके जो दो ही मित्र होते हैं, दोस्त होते हैं, वो आपको कोई मैसेज करते हैं। मैसेज करने के बाद वो कर देते हैं एवरी वन डिलीट मैसेज कर देते हैं और डिलीट कर देते हैं तो आप वहाँ पर देखेंगे कि वो मैसेज डिलीट हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि वो मैसेज डिलीट ना हो आपके स्मार्टफोन से, आपके व्हाट्सअप से, तो यहाँ पर आपको किस प्रकार से इसको इनेबल करके रखना होगा। अब अब जब अब मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, आपका मित्र है, वो आपको मैसेज करता है और मैसेज करने के बाद वो डिलीट भी कर देता है, एवरीवन कर देता है, तब भी उसका मैसेज आपके व्हाट्सअप में शो करेगा, आप उसके मैसेज को आसानी से रीड कर पाएंगे। अगला यहाँ पर आपको यहाँ पर जो फीचर्स दिया गया है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है show blue ticks after reply. जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स आपको यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है show blue ticks after reply. Friends ये होता है कि आपने देखा होगा कि जब भी कोई आपका मित्र आपको मैसेज करता है और आप उसके मैसेज को सीन कर लेते हैं और सीन करने के बाद आप उसको मैसेज करते हैं तो उसका वहाँ पर ब्लू टिक शो हो जाएगा कि आपने उसके मैसेज को सीन कर लिया है, तो इस प्रकार से उसको पता चल जाता है। अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि उसको पता ना चले कि आपने उसके मैसेज को सीन कर लिया है तो ब्लू टिक्स जो होता है वो ब्लू ना हो, तो इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा, आपको इसको यहाँ पर क्या करना है, इसको ऑन करके इस प्रकार से रखना है। अगर आप इसको यहाँ पर ऑन करके रखेंगे फ्रेंड्स, आप उसके मैसेज को सीन भी कर लेंगे तो उसको ब्लू टिक्स शो नहीं करेगा।
अगला आपको यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है, आपको यहाँ पर दिया गया है हाइड कॉन्टैक्ट नेम। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी से चैटिंग करते हैं तो उसका जो कॉन्टैक्ट नेम होता है वहाँ पर शो करता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है हाइड कॉन्टैक्ट नेम, सबसे पहले मैं यहाँ से बैक होता हूँ और बैक होने के बाद मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। मान लीजिए कि मैं इस बंदे से चैटिंग कर दे रहा हूँ, मान लीजिए कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है माई आइडिया, मैं इस बंदे से चैटिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर जब मैं चैटिंग करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर इसका नाम नेम शो करता है, जो भी आप जो भी आपका फ्रेंड होगा, मित्र होगा, उसका नाम यहाँ पर शो करता है। अगर आप चाहते हैं कि ये हाइड रहे, दिखाई ना दे कि आप किसी से चैटिंग कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर जो आपका जीबी सेटिंग है, जो भी जीबी सेटिंग का जो प्राइवेसी सेटिंग है, यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जाना है और जैसे आप यहाँ पर नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है hide hide contact name. Hide contact name पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आपका जो कॉन्टैक्ट नेम हाइड हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ। अब यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका नाम जो है शो नहीं कर रहा है। तो इस प्रकार से आप इसको कर रहे कर सकते हैं। चलिए और सारे फीचर्स के बारे में आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर हम सबसे पहले प्राइवेसी पर जाते हैं और जाने के बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है जो कॉन्टैक्ट का ऑप्शन होता है। कॉन्टैक्ट पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हाइड ब्लू टिक्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, हाइड सेकंड टिक्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। इस प्रकार से हाइड ब्लू माइक्रोफोन और यहाँ पर हाइड टाइपिंग और हाइड रिकॉर्डिंग, ये सारे ऑप्शन पर आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सारे के सारे जो भी ऑप्शन होंगे, ये सारे के सारे ऑप्शन क्या होंगे, हाइड हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। तो इतने सारे ऑप्शन एक बार एक बार में ही हाइड आप कर सकते हैं। ये कॉन्टैक्ट के थे, ऐसे यहाँ पर आप ग्रुप में भी देखने के लिए मिल जाते हैं, जो इन सभी को भी आप यहाँ पर हाइड कर सकते हैं। जैसे ब्लू टिक्स हो गया, सेकंड टिक्स हो गया, माइक्रोफोन हो गया और जो आप टाइपिंग करते हैं वो चीज़ और रिकॉर्डिंग, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर हाइड कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और जैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे फ्रेंड्स तो ये इस प्रकार से हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं और ओके का आपको कर देना होगा। चलिए हम अगला सेटिंग देख लेते हैं। अगला सेटिंग आपको यहाँ पर जो दिया गया है ये है आपका ब्रॉडकास्ट के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर आपको ब्रॉडकास्ट का आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्रॉडकास्ट का जो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। मैं आपको सबसे पहले बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप ब्रॉडकास्ट के बारे में नहीं जानते हैं तो आप इसको, आपके लिए मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा, आप मुझे comment कर दीजिएगा, मैं आपको डिटेल से समझा दूंगा कि होता क्या है। तो सबसे पहले मैं इसके फीचर्स के बारे में यहाँ पर बता देता हूँ। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है hide blue ticks, hide second ticks और यहाँ पर हाइड ब्लू माइक्रोफोन। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर हाइड कर सकते हैं इस पर क्लिक करने के बाद। और जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे तो ये सारी चीज़ें आप हाइड हो जाएंगी। अगला जो आपको यहाँ पर फीचर देखने के लिए मिल जाता है वो होता है आपका व्हाट्सअप लॉक। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ पर देखते हैं कि इसको आप यहाँ पर इनेबल करेंगे कुछ इस प्रकार से, तो आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट, पिन और पैटर्न लॉक आपसे पूछा जाएगा। आप यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं, पिन लगा सकते हैं, पैटर्न लॉक लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको यहाँ पर लगा के दिखा देता हूँ, मान लीजिए मैं यहाँ पर पिन लगा देता हूँ।
यहाँ पर मैं फोर टाइम जीरो डाल देता हूँ, आप कुछ भी डाल दीजिएगा। और डालने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपसे यहाँ पर ये जो रिकवरी क्वेश्चन होता है इसको डालना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि फ्रेंड्स कभी-कभी होता है कि हम अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसको कैसे रिकवर कर, कर पाएंगे, इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर हम अपना रिकवरी क्वेश्चन डाल देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन में कुछ डाल दीजिए जो आपको कभी भूले ना, तो मैं यहाँ पर नेम ही लिख देता हूँ ताकि ये भूले ना। और इसके बाद में आंसर में यहाँ पर आप देख सकते हैं, आंसर में आप कुछ डाल दीजिएगा जो आपको याद रहे हमेशा। तो यहाँ पर मैं अपना नाम ही डाल देता हूँ ताकि कभी ये मुझे भूले ना। और आपको कुछ करना नहीं है, आपको यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ओके कर देंगे तो ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हो चुका है, रिकवरी क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अभी अब मैंने आपको करके यहाँ पर दिखा दिया है, तो ये हो चुका है। अब चलिए यहाँ से मैं बैक होता हूँ और आपको थोड़ा सा करके दिखा भी देता हूँ। जैसे यहाँ पर ये जो हमारी GB WhatsApp है, मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पासवर्ड मांग रहा है। आप अपना यहाँ पर पासवर्ड कोई डालिएगा जो भी आपने यहाँ पर डाला होगा। डालने के बाद ये ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि मान लीजिए कि आप अपना ये पासवर्ड भूल जाते हैं तो किस प्रकार से आप इसको फिर से रिकवर कर पाएंगे। मान लीजिए कि मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड भूल गया हूँ, अब ये ओपन नहीं हो रहा है, कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है रीसेंट, आपको यहाँ पर पिन कोड या फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं रीसेट, आप यहाँ पर कर सकते हैं रिकवरी क्वेश्चन। तो यहाँ पर रीसेट पिन पर मैं क्लिक करता हूँ और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया होता है उसके बाद में यहाँ पर आंसर, तो आंसर में आप यहाँ पर जो भी आप डाले होंगे उसको डाल दीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पर अमन डाला था तो मैं यहाँ पर अमन डाल देता हूँ। अमन डालने के बाद मैं यहाँ पर ओके करूँगा तो अब आपसे यहाँ पर फिर से एक पासवर्ड आपको बनाना होगा जो न्यू पासवर्ड होगा। तो यहाँ पर न्यू पासवर्ड मैं यहाँ पर डाल देता हूँ वन टू थ्री फोर। डालने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से आपका ये चैट ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स हमारी वीडियो आपको कैसी लगी comment कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।